बेंच खाली नहीं थी, एक बेंच पर एक परिवार जो पहनावे से हिंदू लग रहा था, बुर्के में एक अधेर सू सभ्य महिला बैठी थी, बहुत देर चुपचा बैठने के बाद बुर्के में बैठी महिला ने बगल में बैठे युवक से पूछा, अजमेर के रहने व महिला अपने मूँ को और बुरा बनाते हुए बोली, लाहौल विला कुवत, इसलाम में बुद्परस्ती हराम है, और आप पूछ रहे हैं कि ब्रह्मा के मंदिर में गई थी, तब युवक जला कर बोला, जब आप ब्रह्मा जी के मंदिर में जाना हराम मानती हैं, तो हम क्य अजमेर शरीफ की दरगाह पर जाकर अपना माता फोड़ें, महिला युवक की मा से शिकायती लहजे में बोली, देखे बहन जी आपका लड़का तो बड़ा बत्तमीज है, ऐसी मजभी कटरता की वज़े से ही तो हमारी कौमी एक्ता में फूट पड़ रही है, युवक की मा मुस्कुराते हुए बोली, ठीक कहा बहन जी, कौमी एक्ता का ठेका हम हिंदूों ने ही ले रखा है, अगर हर हिंदू माबाप अपने बच्चे को बताए कि अजमेर दरगाह वाले खुआजा मोहिनुद्दीन चिष्टी ने किस तरह इसलाम कबूल ना करने पर पृत्वीर चोहान की वीर पुत्रियों ने मोहिनुद्दीन चिष्टी के टुकडे कर दिये थे, पृत्वीराच चोहान ने मुहमद गौरी को 17 बार युद्ध में हराने के बाद भी छोड़ दिया था, जबकि एक बार उसने हारने पर चोहान की आँख में जलता हुआ सरिया डाल दिय जिससे वो अंदे हो गए, मुहमद गौरी पृत्वीराच चोहान की आवाज सुनकर उसी दिशा में तीर चलानी की कला को देखना चाहता था, पृत्वीराच चोहान के हाथ में तीर आते ही उन्होंने सीधा गौरी की आवाज पर निशाना साधा, गौरी की गर्दन पर ती पूते से उसे मारता था फिर भी हम हिंदू हैं कि सेकुलर बने फिरे हैं बाद में शेर सिंग राणा ने अफगानिस्तान जाकर प्रत्वीराच चोहान की कब्र से शव निकाल कर उसकांतिम जंसकार किया और उनकी अस्तियों को हिंदुस्तान लाकर गंगा में प्रवाहित कर अजमेर के खवाजा मोहिनुद्दीन चिष्टी को 90 लाक हिंदूओं को इसलाम में लाने का गौरव प्राप्त है मोहिनुद्दीन चिष्टी ने ही मोहमद गौरी को भारत लूटने के लिए उकसाया था अधिकांश हिंदू तो शेर भी नहीं करेंगे दुख है ऐसे हिंद दोस्तों अगर आप